गाइस यार आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ahuja UBA-1300 और BTZ-10000 Amplifier के बारे में, क्योंकि गाइस आप लोग का बहुत सारा कमेंट इस टॉपिक पे आ रहा था कि आप इन दोनों एम्पलीफायर के बारे में फुल डिटेल फुल स्पेसिफिकेशन बताइए कि इन दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर हमारे लिए बेटर रहेगा और कौन सा एम्पलीफायर किस यूज में आएगा। तो गाइस यार आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को इन दोनों एम्पलीफायर का फुल डिटेल और फुल स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूं कि आप लोग को इन दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए और कौन सा एम्पलीफायर किस यूज में आएगा, सब कुछ आप लोग को इस वीडियो में डिटेल में बताएंगे। साथ ही गाइस आप लोग को इसका प्राइस भी बताएंगे कि आपके मार्केट में BTZ-10000 का कितना प्राइस देखने को मिलेगा और UBA-1300 का कितना प्राइस देखने को मिलेगा, सब कुछ आप लोग को इस वीडियो में डिटेल में बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Ps Dj Vlog No.1। अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का साउंड सिस्टम से रिलेटिव आगे मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो सिंपली गाइस यहाँ पर हम बात करने वाले हैं ahuja के दो पावरफुल एम्पलीफायर में के इन दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर बेटर है और कौन सा एम्पलीफायर हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे ahuja के two zone PA power amplifier के बारे में, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को BTZ-10000 देखने को मिल जाएगा। चलिए गाइस बात करते हैं इसके फ्रंट पैनल के बारे में कि इसके फ्रंट पैनल पे क्या क्या हमें स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाता है। तो गाइस इसका फ्रंट पैनल आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, जो कि BTZ-10000 के यहाँ पर आप लोग को मॉडल नंबर मेंशन किया गया है। साथ ही गाइस आप लोग को इसका ब्रांडिंग का नेम भी मेंशन किया गया है। गाइस यहाँ पर आप लोग को एक पावर ऑन ऑफ करने के लिए एक स्विच देखने को मिल जाएगा। जैसे ही इस स्विच को प्रेस कीजिएगा तो आपके एम्पलीफायर में पावर आना चालू हो जाएगा। और गाइस यहाँ पर आप लोग को जोन ए और जोन बी में आप लोग को रेड कलर का बत्ती देखने को मिल जाएगा। वहीं पे गाइस आप लोग को ओवरलोड का भी एक येलो कलर का बत्ती देखने को मिल जाता है। गाइस ये आप लोग को बता दूं कि टू जोन का एम्पलीफायर है, जो कि आप लोग को जोन ए और जोन बी में भी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर ओवरलोड में आप लोग को दो बत्ती देखने को मिलेगा, जो कि दोनों येलो कलर का जलेगा। जैसे ही आपका एम्पलीफायर ओवरलोड में जाएगा तो यहाँ पर दोनों बत्ती जलेगा। तो गाइस यहाँ पर प्रेस टू स्विच यहाँ पर दिया है, पुनः इसे प्रेस कीजिएगा तो आपका ओवरलोड बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर जोन ए और जोन बी के लिए अलग अलग यहाँ पर तीन वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे जोन ए में, तो जोन ए में आप लोग को एक बड़ा सा मास्टर वॉल्यूम देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप लोग को बेस कंट्रोल के लिए एक वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाता है और गाइस यहाँ पर झनकार कंट्रोल के लिए एक वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाता है। गाइस यहाँ पर आप लोग को जोन ए में बहुत सारा लाइट इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जो कि लेवल आउटपुट की लाइट इंडिकेटर दर्शाता है कि आप लोग जोन ए से कितना पावर आउटपुट अपने स्पीकर में भेज रहे हैं। गाइस यहाँ पर आप लोग को जोन ए में आप लोग को एक स्विच देखने को मिल जाएगा जो कि हॉर्न सिलेक्शन और बॉक्स सिलेक्शन के लिए होता है। यानी गाइस अगर आप लोग जोन ए में हॉर्न चलाना चाहते हैं तो इस स्विच को रेड बत्ती के तरफ कीजिएगा तो रेड बत्ती जलेगा तो आप लोग को वहाँ पर हॉर्न चलेगा, और जैसे ही स्विच को आप लोग बॉक्स के साइड कर दीजिएगा ग्रीन बत्ती जलेगा तो आपका ए जोन ए में स्पीकर चलेगा। तो गाइस उसी टाइप का फंक्शन यहाँ पर आप लोग को जोन बी में भी देखने को मिल जाता है। गाइस यहाँ पर आप लोग को तीन बटन देखने को मिल जाता है, जो कि एक यहाँ पर बटन जो फर्स्ट में है आप लोग को स्टीरियो और मोनो करने के लिए होता है। इस स्विच को जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो अगर आप लोग का ग्रीन बत्ती जलेगा तो आपका एम्पलीफायर स्टीरियो में हो जाएगा। स्टीरियो मतलब आप लोग को दोनों जोन में आप लोग को सिग्नल देना होगा। और जैसे ही इस स्विच को प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पर रेड कलर का बत्ती जलेगा तो आपके एम्पलीफायर में मोनो हो जाएगा। तो केवल आप लोग जोन ए में सिग्नल डालिएगा तो जोन बी में भी आप लोग को सिग्नल जाएगा और दोनों जोन काम करेगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को दो यहाँ पर बटन देखने को मिलता है जो जो कि जोन ए और जोन बी के लिए होता है। अगर गाइस आप लोग किसी जोन को बंद रखना चाहते हैं, केवल आप लोग को जोन ए का ही काम है, तो वहाँ से जोन ए को ऑन कर सकते हैं और जोन बी को ऑफ कर सकते हैं। या गाइस आप लोग को जोन ए को ऑफ करना है तो जोन ए को ऑफ कर सकते हैं और जोन बी को ऑन कर सकते हैं। तो ये फीचर काफ़ी बेस्ट है कि दोनों में से कोई एक को भी उपयोग करना होगा तो एक को आप लोग बंद रख सकते हैं। चलिए गाइस अब हम बात करेंगे दूसरे एम्पलीफायर के बारे में। तो दूसरा जो एम्पलीफायर जो मेरा ahuja का dj S P है पावर एम्पलीफायर है, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को UBA-1300 देखने को मिल जाएगा। यानी गाइस आप लोग को ये 1300 वाट का एम्पलीफायर है जो कि आप लोग को काफ़ी ये बेस्ट है मोनो एम्पलीफायर, जो कि आप लोग को इसमें दो जोन देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर के फ्रंट पैनल के बारे में। तो गाइस इस एम्पलीफायर का फ्रंट पैनल आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग को दो बड़ा बड़ा हैंडल देखने को मिल जाता है, टांगने के लिए भी BTZ में भी आप लोग को देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को एक फ्रंट पैनल पर बहुत यहाँ पर पावर ऑन ऑफ करने के लिए स्विच देखने को मिल जाता है। इस स्विच को जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो गाइस यहाँ पर आप लोग को ऑन नाम से एक यहाँ पर रेड कलर का बत्ती जलेगा तो इसमें पावर आना चालू हो जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को जस्ट ऊपर यहाँ पर प्रेस टू रीसेट का यहाँ पर देखने को मिलेगा स्विच व्हाइट कलर का, यानी आपका एम्पलीफायर कभी ओवरलोड में जाता है तो इस स्विच को जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो ओवरलोड बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा और रेड कलर का बत्ती जलेगा तो वो बिल्कुल ही बुझ जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को फॉल्ट का एक बत्ती रेड कलर का देखने को मिलेगा, यानी आपके एम्पलीफायर में कुछ टेक्निकल फॉल्ट होता है तो रेड कलर का बत्ती जल जाएगा तो आपका समझिएगा कि मेरे एम्पलीफायर में कुछ फॉल्ट है। गाइस यहाँ पर आप लोग को हीटिंग टेम्परेचर के लिए यहाँ पर येलो कलर का एक बत्ती देखने को मिलेगा। इस एम्पलीफायर में अगर ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो जाता है तो यहाँ पर येलो कलर का बत्ती सिंबल करने लगेगा, तो आप लोग समझिएगा कि हमारे एम्पलीफायर हीटिंग प्रॉब्लम में ज़्यादा टेम्परेचर में जा रहा है, तो आप लोग कुछ देर के लिए आप लोग इस एम्पलीफायर को ऑपरेट करेंगे तो बंद कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर आप लोग को लेवल इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा कि आप लोग इस एम्पलीफायर से स्पीकर में कितना आउटपुट दे रहे हैं, यहाँ पर ये लेवल आप लोग को दिखाएगा।
गाइस यहाँ पर आप लोग को बड़ा सा होल ग्रिल देखने को मिलेगा, जो कि इस ग्रिल के माध्यम से इसमें एयर वेंटिलेशन आता जाता रहेगा ताकि आपका एम्पलीफायर हीटिंग प्रॉब्लम बहुत ही कम देखने को मिलेगा। गाइस इस एम्पलीफायर के बैक पैनल पे आप लोग को एक फैन भी देखने को मिलेगा, जो कि BTZ में आप लोग को फैन देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस ये DJ PA power amplifier यानी dj के लिए best amplifier है, तो इसमें आप लोग को फैन देखने को मिल जाता है। साथ ही गाइस यहाँ पर आप लोग को इसका ब्रांडिंग नेम मेंशन किया गया और गाइस यहाँ पर आप लोग को मॉडल नंबर UBA 1300 mention किया गया। गाइस यहाँ पर आप लोग को बहुत सारा वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाएगा, जो कि एक मास्टर कंट्रोल के लिए वॉल्यूम नोब है और एक बेस कंट्रोल के लिए वॉल्यूम नोब है और एक यहाँ पर झनकार कंट्रोल के लिए वॉल्यूम नोब है। गाइस यहाँ पर आप लोग को एक स्विच देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग इस स्विच को ऑन कर दीजिएगा रेड की तरफ तो वहाँ पे गाइस आप लोग को सबवूफर चलेगा। सबवूफर मतलब आप लोग को इस एम्पलीफायर में बेस अगर चलाना होगा तो बेस चलेगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को Mic इंसर्ट करने के लिए एक यहाँ पर वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाता है, जो कि अगर आप लोग इस एम्पलीफायर में डायरेक्टली एक Mic आप लोग यूज करेंगे तो इस वॉल्यूम को ओपन कीजिएगा तब आपका Mic चलेगा। और गाइस यहाँ पर आप लोग को ऑक्स और सीडी का भी एक यहाँ पर वॉल्यूम नोब देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को हॉर्न सिलेक्शन के लिए यहाँ पर ऑप्शन देखने नहीं मिलता है। चलिए आगे अब हम बात करेंगे। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे अब दोनों एम्पलीफायर के कुछ यहाँ पर पावर आउटपुट के बारे में कि दोनों एम्पलीफायर में कितना पावर आउटपुट देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले BTZ के पावर आउटपुट के बारे में। तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को 500 वाटेज पर जोन देखने को मिलेगा, यानी जोन ए पर भी 500 वाटेज देखने को मिलेगा और जोन बी पर भी 500 वाटेज देखने को मिलेगा। और इसका मैक्सिमम वाटेज कंपनी बोलती है कि 750 वाटेज आप लोग को आरएमएक्स मैक्स पावर देखने को मिलेगा, यानी 500 वाटेज का आपका एम्पलीफायर है तो आप लोग को 750 वाटेज ये निकाल कर दे देगा जोन ए पर और जोन बी पर भी, तो ये काफ़ी बेस्ट है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर UBA 1300 के बारे में। तो गाइस UBA 1300 का पावर आउटपुट आप लोग को 1300 वाटेज देखने को मिल जाएगा और मैक्सिमम पावर इसका 1650 वाटेज आरएमएक्स देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को बता दूं कि जो UBA 1300 है केवल एक जोन के एम्पलीफायर है, तो आप लोग को केवल एक ही पे इसका पूरा पावर देखने को मिलेगा। गाइस अब हम बात करेंगे BTZ के फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को 50 से यहाँ पे 15,000 हर्ट्ज देखने को मिलेगा और इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को 50 से 18,000 हर्ट्ज देखने को मिलेगा। तो दोनों काफ़ी ठीक ठाक है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग को BTZ का फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स कम देखने को मिलेगा। अब गाइस हम बात करेंगे दोनों की स्पीकर आउटपुट के बारे में। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को BTZ का स्पीकर आउटपुट आप लोग को 4 ओम, 8 ओम और 70 वोल्ट और 100 वोल्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जोन ए पर भी सॉकेट देखने को मिलेगा और जोन बी पर भी सॉकेट देखने को मिलेगा। गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे UBA 1300 के स्पीकर आउटपुट के बारे में। तो इसका स्पीकर आउटपुट आप लोग को 2 ओम, 4 ओम और 8 ओम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग इसमें हॉर्न चलाने के लिए ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यानी गाइस आप लोग को 70 वोल्ट और 100 वोल्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। बात करेंगे इसके पावर सप्लाई के बारे में। तो गाइस यहाँ पर आप लोग को BTZ का पावर सप्लाई एसी दो 20 वोल्ट से 240 वोल्ट के बीच में आप लोग को पावर देना होगा, इससे ज़्यादा दीजिएगा तो जरने का चांस रहता है। गाइस आप लोग इसे डीसी पर भी चला सकते हैं, यानी बैटरी पर भी चला सकते हैं, जो कि आप लोग को 36 वोल्ट का बैटरी लगाना होगा, जिसमें आप लोग को 12-12 वोल्ट के तीन कार का बैटरी लगेगा। यहीं पे गाइस हम बात करेंगे यूबीए के पावर सप्लाई के बारे में। यूबीए का पावर सप्लाई आप लोग को एसी 220 वोल्ट से 240 वोल्ट देखने को मिलेगा, जो कि इसमें आप लोग को बैटरी पे चलाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो गाइस यहाँ पर काफ़ी है माइनस पॉइंट लगा कि ये एम्पलीफायर आप लोग को बैटरी पर नहीं चलेगा। बात करेंगे दोनों एम्पलीफायर के नेट वेट के बारे में, तो यहाँ पर BTZ का नेट वेट आप लोग को 40 केजी देखने को मिल जाएगा। यहीं पे गाइस आप लोग को UBA का नेट वेट आप लोग को उनचास केजी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर UBA काफ़ी 9 केजी आप लोग को ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर दोनों एम्पलीफायर का जितना भी स्पेसिफिकेशन डिटेल है सब कुछ आप लोग को यहाँ पे बताया और दोनों में काफ़ी आप लोग को डिफरेंस देखने को मिला। तो गाइस अब हम बात करेंगे कि इन दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा बेटर है, कौन सा एम्पलीफायर हमारे लिए लेना चाहिए। तो गाइस आप लोग को बता दूं कि आप लोग को जब भी एम्पलीफायर लेना है इन दोनों में से, तो आप लोग को डिसाइड करना है कि मेरे को कैसा यूज में कौन सा काम में कौन सा एम्पलीफायर को लेना है। बट गाइस यहाँ पर आप लोग को हम बताने की कोशिश करेंगे कि कौन सा एम्पलीफायर किस काम में आएगा। तो गाइस यहाँ पर समझिए, अगर आप लोग को टू जोन एम्पलीफायर में आप लोग का ज़रूरत है तो आप लोग BTZ 10000 के तरफ जा सकते हैं। इसमें एक आप लोग को फ़ायदा ये देखने को मिलेगा कि अगर आप लोग एक जोन पे स्पीकर चलाना चाहेंगे तो स्पीकर चल जाएगा, अगर आप लोग दूसरे जोन पे हॉर्न चलाना चाहेंगे तो इजीली हॉर्न चल जाएगा। अगर आप लोग इसे कभी बैटरी पे भी ऑपरेट करना चाहेंगे तो इसे बैटरी पर भी ऑपरेट कर सकते हैं। जबकि गाइस UBA के बारे में बात करेंगे तो UBA में आप लोग को केवल एक जोन देखने को मिल जाएगा, यानी केवल आप लोग को एक चैनल देखने को मिल जाएगा। अगर गाइस आप लोग इस पर हॉर्न कनेक्शन करना चाहेंगे तो UBA में आप लोग को हॉर्न कनेक्शन नहीं होगा। जब भी आप लोग इसमें चलाइएगा तो स्पीकर चलाइएगा, या तो गाइस आप लोग को ओम वाला ड्राइवर यूनिट चलाना होगा। तो गाइस ओम वाला ड्राइवर यूनिट अब कौन चलाता है, ज़्यादातर वोल्ट वाला ड्राइवर यूनिट ही चलता है। तो गाइस मेरे हिसाब से आप लोगों के लिए यहाँ पर BTZ 10000 बेटर है, क्योंकि गाइस आप लोग को इसमें दो जोन देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग इसमें छोटा बॉक्स भी लगाते हैं 500-500 वाटेज का, अगर आप लोग इस पे दो जोन पे चलाना चाहेंगे तो चल जाएगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। बट गाइस यहाँ पर आप लोग को UBA 1300 में क्या है कि आप लोग को इसमें जब भी चलाइएगा तो 1000 वाट से ऊपर का टॉप चलाइएगा, अगर उससे नीचे का चलाइएगा तो वहाँ पे आपका स्पीकर बिल्कुल ही जल जाएगा, क्योंकि गाइस इसका मैक्सिमम पावर साढ़े सोलह सौ है। आप लोग तेरह सौ मान के मत चलिए, इसका तेरह सौ तो पावर है, बट यहाँ पर ज़्यादा ये पावर देगा। तो गाइस अगर आप लोग dj के लिए केवल यूज करना चाहते हैं तो UBA 1300 की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि dj में आप लोग को ज़्यादा वाइब्रेशन और ज़्यादा पंची आवाज़ सुनने को मिलता है। तो गाइस अगर आप लोग dj में यूज करना चाहते हैं तो UBA-1300 ले सकते हैं, काफ़ी आप लोग को बेस्ट परफॉर्मेंस देगा। अगर गाइस आप लोग एक लाइव प्रोग्राम चलाते हैं, आप लोग को ज़्यादातर लाइव प्रोग्राम चलाने में इंटरेस्ट है, तो आप लोग BTZ-10000 के तरफ जा सकते हैं। क्योंकि गाइस लाइव प्रोग्राम में होता क्या है कि आप लोग को थोड़ा उसमें आप लोग को ज़्यादा वोकल वाला आवाज़ चाहता है, तो गाइस आप लोग BTZ के तरफ जा सकते हैं। एक जोन पे स्पीकर भी चलाइएगा और दूसरे जोन पे हॉर्न भी आप लोग को 20-10 चलाना होगा तो इजीली चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस ये दोनों एम्पलीफायर काफ़ी बेस्ट है, कोई इन दोनों में से प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग को लाइफ टाइम तक ये चलने वाला दोनों एम्पलीफायर है, दोनों ब्रांड का एम्पलीफायर है। बट आप लोग को सजेशन करना है कि कौन सा एम्पलीफायर हमें कहाँ पर यूज करना है। चलिए गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि इन दोनों एम्पलीफायर का प्राइस कितना देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इस दोनों एम्पलीफायर का प्राइस आप लोग को बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे BTZ-10000 के प्राइस के बारे में, तो इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को अड़तीस हज़ार से बयालीस हज़ार रुपया के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बेस्ट है। थोड़ा आप लोग को प्राइस इसका ज़्यादा देखने को मिल जा रहा है। तो गाइस इसके अंदर आप लोग को फैसिलिटी भी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। गाइस यहीं पर हम बात करेंगे UBA-1300 price के बारे में, तो UBA-1300 का प्राइस आप लोग को बत्तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में ये भी काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का एम्पलीफायर है। गाइस हो सकता है कि आपके मार्केट में या आपके एरिया में इसका प्राइस दो चार पाँच हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिल जाए, यानी हम जितने इसमें प्राइस बताएं तो आप लोग हो सकता है कि बढ़ भी जाए या आपके एरिया में घट भी जाए, तो आप लोग वहाँ पे अपना मैनेज कीजिएगा। बट गाइस ये दोनों एम्पलीफायर काफ़ी बेस्ट है, आप लोग इन दोनों एम्पलीफायर में से कोई एक एम्पलीफायर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बट गाइस आप लोग को डिसाइड करना होगा कि हमको किस ज़रूरत में लेना है। dj के लिए अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो यहाँ पर UBA-1300 की तरफ जा सकते हैं और हेवी वाटेज का top बजा सकते हैं, क्योंकि ये टू ओम स्टेबल एम्पलीफायर है। अगर गाइस आप लोग को हॉर्न भी चलाना है और top भी चलाना है तो गाइस आप लोग BTZ-10000 की तरफ जा सकते हैं, जो कि एक हज़ार वाटेज का एम्पलीफायर है, काफ़ी आप लोग को बेस्ट साउंड क्वालिटी निकाल कर दे देगा। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का साउंड सिस्टम से रिलेटिव आगे मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए वीडियो के साथ। जय हिंद।